जाद संबल कर आगे खतराद मोड है याद अरे इतना भुस्सा कहीं हमारी नाफ पर जटवा देना एनाफ निकला यासे निकला क्यों मुझ पास्पूल में क्या किया सारे फसाद की चड़ तोमो सब पर बात किरती है तुमने तनी वागे क्या होने वाले अरे उसको उसी मुश्किल से निकालने के लिए ही तो हम लोग वहां गहें थे ना वरना उस नामा कोल वलिद के साथ उसकी शादी हो जाती मैं गया था ना वाँ पे, मैं गया था ना, सब संभाल लिया था ना मैंने, फिर क्या जरूरत थी आप लोगो वाँ पे आने की और उमीद से पूछे बगएर आपने उसका रिष्टा मांग लिया हाई सही के अरे वो चाय कुछ भी गए, शादी तु मैं नहीं करनी है न विसन असद, तो उससे शादी नहीं करोगे, अंडिसूड अरे तुम बेशक कुछ भी को, हम तेन बे चुके सानब असद, असद मैनी बात को सवर्जने की कोशिकर, वो नड़की तुमारे लिए सूटबन नहीं है एक बिले, आज तुम ये बात पिंफर्म कर रही तो, कि तुम मेरी साइड पे हो, या पर उमीद की साइड पे और भाई, अफकोर्स तुमारे साइड पे हो, लिकि उन लड़की तुमारे जिंदगी बरबाद कर देगी, मेरी बात को समझो मैं बरबाद होना चाहता हूँ, होगे तसन नहीं तुम्हें, टारो में या से फचाद, मुझे यह समझ में नहीं आ रहा है कि तुम इतने अजीब तरीकत से क्यों रियाख कर रहे हो मा मुझे कुछ नहीं बता, आप अभी उने कॉल करें और उने कहें कि हमें वो रिष्टा नहीं चाहिए वीट करो, हो सकते है एक दो दिन में वो फुद कॉल करके मना कर दे और अगर हा करती फिर तो फिर इश्यू ही क्या है? जिस समसी मिसकते हैं बिचा, विसन टुमी देखा मीमी, उस उम्मीद से ही सीखा इसने ये तोड़ फोड़ किना परना पागल हो गया उस लड़की के पीछे तो माँ, आपको किस ने कहा था कि आप उमीद किससा शादी कराए मैं नहीं चाहती कि तुमारा भाई मजीद पागल हो जाए तो आप सही नहीं करे हैं वारसल वाट जोटी सी नड़की ने दोनों को पागल किया हुआ है